Hello and welcome guys, welcome to the daily current affairs analysis. मेरा नाम है कुश पांडे और आप देख रहे हैं the 7 AM current affairs analysis. आप सबका तहे दिल से दोस्तों स्वागत है हमारे आज के सेशन में। A man is born to work, if not work then what. ये बहुत ही एक फेमस सेइंग है from it's a very famous Chinese proverb कि ज़िंदगी में आप कुछ करने के लिए बने हैं। कुछ करने का मतलब ये नहीं कुछ महान करने के लिए बने हैं, वो तो आप कर सकते हैं, पर आप कर्म करने के लिए बने हैं। You are here to do work. The work could be as small, the work could be as big, the work could be anything that you want to have, but you have to work. ज़िंदगी की शुरुआत से लेकर ज़िंदगी के अंत तक हमें कोई ना कोई काम करना होता है। सो कभी भी किसी काम को छोटा ना माने, कभी भी अपने लाइफ में कोई भी काम आए उसको मना ना करे जो आपके फेवर के लिए है, जो आपके ग्रोथ के लिए है, because we as humans are born to work. हमारा दिमाग इतना एडवांस्ड है कि भगवान ने हमें इमोशंस दिए हैं और हमारा दिमाग एडवांस्ड है इसलिए इमोशंस को टैकल करने की, इमोशंस को बैलेंस करने की हमें क्षमता भी दी है। So use your mind wisely, use your life wisely. No matter how small a work comes around, if you love it or if you if you feel that it will help your life, do it, because हम काम करने के लिए बने हैं, इस बात को समझिएगा। So a very warm welcome everyone, आप सबका तहे दिल से स्वागत है। मेरा नाम है कुश पांडे और आप देख रहे हैं the daily current affairs analysis, जो कि रोज सुबह सात बजे आपका हमारा स्टूडियो से exam centric के होता है। गाइस, uh, अगर हम बात करें तो आज आज तारीख है टेंथ ऑफ मार्च। आज आप अवेल कर सकते हैं ब्रह्मास्त्र पैकेज, जो एक ऑल इन वन पैकेज है जिसमें सारे कोर्सेज, सारे टेस्ट सीरीज, सारे हमारे पीडीएफ्स, ई संपर्क मैगजीन, ई संकल्प मैगजीन, ऐसे सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हैं। इस बात को याद रखिएगा कि ये जो मैगजीन, जो आपका पैकेज है, इसमें सारा कुछ आपको होगा। अगर आपने पैकेज लिया तो बैंकिंग इंश्योरेंस में आपको कोई भी और पैकेज लेना नहीं पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और ले चलते हैं मेरे बैच पर। ये दोस्तों मेरा बैच है, इस बैच का नाम है banking and financial awareness batch with advanced concept. इसके अंदर जो भी लेवल आपका एस बी आई पी ओ या R B I grade B का भी आ रहा है, उस लेवल को हम टैकल करेंगे। सो ऑल those students जिनको बैंक एग्जाम्स की तैयारी करनी है इस साल, इस बैच को ज़रूर अवेल करें। एग्जाम टेन का कोड यूज़ करके इस पर आप टेन परसेंट का डिस्काउंट भी पा सकते हैं। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। और कल दो क्वेश्चंस थे। कल पहला सवाल था, which country is the host of the multinational exercise desert flag.
और सेकेंड क्वेश्चन था the fossils of titanosaur have have recently been unearthed in which country. तो पहले का आंसर था आपका यूएई, सेकंड का आंसर था आपका अर्जेंटीना। और आइए देखते हैं सबसे पहले और सबसे तेज ये आंसर किसने किया, उनके नाम क्या है उनकी फोटो के साथ। फर्स्ट रैंक पर यहाँ पर आती हैं Priya Mahor, she was the first to answer. Second rank पे हैं फिर से लगातार थर्ड डे आपके दीप गोयल, और फोर्थ और थर्ड थर्ड रैंक में माफ़ करिएगा आपकी प्रगति शर्मा है। So congratulations to all three of you, आप तीनों का आप तीनों को मेरी तरफ से बधाइयाँ, because आपने सबसे पहले और सबसे तेज़ आपने दोस्तों जो है वो आपका आंसर किया। सो आप सबको तहे दिल से हमारे तरफ से बधाई और कंग्रेचुलेशंस। तो चलिए सर शुरू करें, आज ले चलते हैं आपको हमारे रिवीजन पर, और ये रहा हमारे रिवीजन का पहला क्वेश्चन। पर उससे पहले गाइस मैं ज़रा आप सबसे मुखातिब हूँगा, मैं आप सबसे कहूँगा अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर दो और वीडियो को शेयर करो टेलीग्राम पे, फटाफट शेयर करो, because अब हम शुरू करने वाले हैं हमारा रिवीजन एमसीक्यू। ठीक है, ये रिवीजन एमसीक्यू में कल के जो टॉप टेन क्वेश्चंस हैं उनको टेकअप करेंगे, फिर हम आज के डिस्कशन को करेंगे। तो एक बार ज़रा फटाफट सब लोग टेलीग्राम पे शेयर करो, जल्दी शेयर करो यार, because हमें अधिक से अधिक लोगों तक इसको पहुंचाना है। ठीक है, तो सबने शेयर कर दिया होगा। अब आते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन पर, जो कि ये रहा अब आपके सामने। जिसने शेयर कर दिया है प्लीज कमेंट कर देना शेयर्ड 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 फटाफट। Okay, let's come to question number one. Which country has reached on a cost sharing agreement with uh, of American troops in its country? इनमें से आपका वो कौन सा देश है जिसने एक कॉस्ट शेयरिंग अग्रीमेंट आपका किया है आ, आ, आपका किया है विद ऑफ अमेरिकन ट्रूप्स उसके देश के अंदर? इसका आंसर है आपका option A, that is South Korea. South Korea में आपका ये अग्रीमेंट किया गया है। क्वेश्चन नंबर टू, इनमें से वो कौन सा कंट्री है जिसने इंडिया के साथ करेंसी स्वैप अग्रीमेंट को सेटल किया है? आंसर है श्रीलंका। इनमें से वो कौन सा कंट्री है जिसने एफएटीएफ का जो ग्रे लिस्ट है उसमें मेंटेन किया है अपने आप को, जो कि अगेन कोई खुशी होने की बात नहीं है because उन पे आरोप है टेररिज्म का और मनी लॉन्ड्रिंग का। आंसर है पाकिस्तान। इनमें से वो कौन सा कंट्री है जिसकी करेंसी है आपकी टोमान, T O M A N, उसका आंसर है आपका ईरान। और आखिरी में यूएसए के साथ एरो फोर मिसाइल, इसका टेस्टिंग इनमें से किस कंट्री ने किया है? तो उसका आंसर है आपका ऑप्शन बी, that is आपका इसराइल। समझ में आ गया सबको, कतरा कतरा क्लियर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
Which of the following country has suspended defense cooperation with Myanmar? Myanmar के साथ जो रक्षा समझौता है उसको सस्पेंड किया है उस कंट्री ने, बिकॉज उस कंट्री ने म्यांमार पर आरोप लगाए हैं of lack of democracy and arresting one of its senior doctors. तो इसका आंसर है आपका option C, that is Australia. Australia ने यह कारनामा आपका किया है। uh, मेरा पहला सवाल बनेगा आपसे यहाँ पर, अपार्ट फ्रॉम द ऑप्शंस, इनमें से वो कौन सा कंट्री है जिसने ईरान के साथ मिलकर अभी एक मैरीटाइम बेल्ट एक्सरसाइज की है जिसमें इंडिया भी आपका एक मेंबर है? उसका आंसर क्या होगा? उसका आंसर होगा आपका option D, Iran Russia maritime belt, जिसमें इंडिया भी आपका मेंबर है। मेरे को आंसर्स नहीं आ रहे हैं गाइस, आंसर करो। रशिया आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर होगा रशिया। क्वेश्चन नंबर थ्री, इनमें से वो कौन सा कंट्री है जहां पर अभी हाल ही में आप जहां के 122 सोल्जर्स इंडिया आए थे to participate in the Republic Day? Answer है आपका option E, that is Bangladesh. इनमें से वो कौन सा कंट्री है जो री एनलिस्ट हुआ है यूएनएचसीआर, जो यूएन ह्यूमन काउंसिल है, ह्यूमन राइट्स काउंसिल है, उसमें आपका वो मेंबर बना है? उसका आंसर क्या होगा? फटाफट दीजिएगा। उसका आंसर होगा आपका option B, that is the USA. USA उसका मेंबर आपका दोस्तों बना है। आ, इंडिया ने स्पॉन्सर किया है कि इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स आपका ऑब्जर्व किया जाए। क्वेश्चन है, यूएन ने इंडिया का स्पॉन्सर जो ये आपका इनिशिएटिव है उसके हिसाब से when is the year when the international year of millets will be observed? Answer क्या होगा? फटाफट कमेंट कर दो, मेरे को आंसर नहीं आ रहे हैं। आंसर होगा आपका 2023। बहुत स्लो आंसर्स आ रहे हैं, 2023 आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पर। Which country shall be building downstream water downstream water projects on river Brahmaputra for the first time? इनमें से वो कौन सा देश है जो पहली बार ब्रह्मपुत्रा रिवर पे आपके डाउनस्ट्रीम रिवर प्रोजेक्ट्स बनाएगा और ये आपका 2022 तक कंप्लीट हो जाएगा? उसका आंसर है option C, that is China. Question number one, इनमें से आपका वो कौन सा कंट्री है जिसको इंडिया ब्रह्मोस मिसाइल सेल करेगा? उस कंट्री का नाम क्या है? The name of that country is, it's option E, that is Philippines. इनमें से वो कौन सा कंट्री है जिसकी वन ट्वेंटियथ रैंक है, एक रैंक ऊपर है इंडिया से in the economic freedom index? India आपका 121 पे है, वो कंट्री आपका 120 पे है। आंसर है क्या होगा? ये सवाल दो मार्क्स का है, फटाफट आंसर करना। आंसर होगा आपका option D, that is Bangladesh.
इनमें से कौन सी कंट्री है जिसका कैपिटल है आपका विएंटियान और जिसकी करेंसी है आपकी किप? मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, इसका कैपिटल है आपका विएंटियान और यहाँ की जो करेंसी है मेरे बेटा, मेरे बच्चों में जिगर के छल्लों, वो करेंसी है आपकी किप। फटाफट बताना, इसका आंसर है आपका option A, that is Laos. बिल्कुल सही आंसर है आपका। चलिए आगे बढ़ें। Swami Dayanand Saraswati was the founder of which of the following? निम्न में से वो कौन सा संगठन है जिसके दोस्तों आपके फाउंडर हैं स्वामी दयानंद सरस्वती? आंसर क्या होगा? आंसर है आपका option D, that is Arya Samaj. Question number two है, आउट ऑफ सिलेबस है पर क्योंकि न्यूज़ में रहता है इसलिए मैं आपसे पूछूंगा। ईशा फाउंडेशन के ऑप्शन सी जो है, ईशा फाउंडेशन के फाउंडर या संस्थापक कौन है, उनका नाम बताना है। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है बिकॉज ये अभी का लेटेस्ट का फाउंडेशन है। आंसर है सदगुरु जग्गी वासुदेव। अगर नहीं पता है इनके बारे में, इनके बारे में गूगल कर लीजिएगा, यूट्यूब देख लीजिएगा, सदगुरु जग्गी वासुदेव, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर थ्री, इनमें से एओ ह्यूम, एओ ह्यूम ये इनमें से किससे संबंधित थे? एओ ह्यूम, ये मेरा सवाल है, पहला सवाल। दूसरा सवाल यहाँ पर है, इनमें से किससे संबंधित थे आपके स्वामी विवेकानंद? ये मेरा आपसे थर्ड सवाल है। और फोर्थ सवाल मेरा आपसे यहाँ पर है, राजा राम मोहन रॉय का संबंध इनमें से किससे था? ये कुछ क्वेश्चंस हैं, निहायती लल्लू क्वेश्चंस हैं, इनके ज़रा आंसर करिएगा, निहायती चूरन क्वेश्चंस हैं। तो देखो, पहले का आंसर है एओ ह्यूम का इंडियन नेशनल कांग्रेस, पता होना चाहिए आपको। स्वामी विवेकानंद आपके हैं रामकृष्ण मिशन के, राजा राम मोहन रॉय आपके ब्रह्मो समाज के हैं, ये तो आपको पता होना चाहिए। कतरा कतरा समझ में आ गया सबको, छप रहा है सबको। गाइस मैं रिक्वेस्ट फिर से करूंगा, ज़रा एक बार लिंक को कॉपी करें और लिंक को शेयर करें। मैं आपको 10 सेकेंड देता हूं। हमें आज कोशिश करनी है 300 लाइव वॉचिंग लाने की, तो ये आपके सपोर्ट के बिना नहीं हो पाएगा। तो एक बार ज़रा दबा के वीडियो को शेयर करो। चलिए आगे बढ़ें अगले क्वेश्चन पर। आई होप सबने शेयर कर दिया होगा। What is the integrated mobile helpline number for Indian Railways? भारतीय रेलवेज के लिए एक इंटीग्रेटेड हेल्पलाइन नंबर है जो अप्रैल 1, 2021 से एप्लीकेबल होगा, जिसमें बाकी नंबर्स को मर्ज किया जाएगा। मेरा सवाल आपसे है कि इनमें से आपका वो नंबर कौन सा है? वो नंबर आपका दोस्तों जो है that is option C, it is 139। चाहे वो 182 हो, चाहे वो 138 हो, ये सारे नंबर्स आपके जो हैं ये आपके मर्ज हो जाएंगे।
सॉरी, और इन नंबर्स को मर्ज करके आपका 139 नंबर जो है वो आपका रेगुलेट हो जाएगा। Which state shall be the first in the country to come up with gender budget concept? इनमें से भारत का वो पहला राज्य कौन सा है जो जेंडर बजट कंसेप्ट पर अपने बजट को बनाएगा? आंध्रा, जम्मू, उड़ीसा, यूपी या फिर आपका एमपी। पहले इसका आंसर है आपका option A, that is Andhra Pradesh, वहाँ पर ये बनेगा। अ, इनमें से वो आपका कौन सा स्टेट या यूटी है जिसने Khelo India university, Khelo India winter games को जीता है? आंसर है आपका जम्मू कश्मीर। क्वेश्चन नंबर 2, इनमें से वो आपका कौन सा स्टेट है जहां पर कोविड नाइन्टीन मेमोरियल आपका बन रहा है? आंसर क्या होगा? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा हूँ यार, चूरन क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। आंसर है आपका उड़ीसा। इनमें से वो आपका कौन सा स्टेट है, और ये सवाल थोड़ा डिफिकल्ट है, नहीं है पर हाँ थोड़ा पुराना है। सुर सरोवर लेक, जिसे हम कीथम लेक भी कहते हैं, मैं लिख देता हूँ, सुर सरोवर लेक जिसे हम कीथम लेक भी कहते हैं, वो इनमें से किस पर्टिकुलर स्टेट में आपका पड़ता है? आंसर है आपका यूपी। और मेरा आखिरी सवाल, इनमें से वो कौन सा स्टेट है जहां पर आप देखते हो सांस कैंपेन और यहीं पर आपका पंख अभियान भी शुरू हुआ है? मैं आपको एक और हिंट देता हूं, ये वही स्टेट है जहां पर अभी 3 नेशनल पार्क्स में नाइट सफारी भी आपका स्टार्ट किया गया। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर जो होगा that is option E, it is Madhya Pradesh. Which country has the second rank in the Economic Freedom Index 2021? Heritage Foundation और वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स निकाला है जिसमें इंडिया की रैंक 121 है, यूके सेवेंथ पे है, सिंगापुर आपका फर्स्ट पे है। तो सेकेंड रैंक पे आपका कौन सा कंट्री है? सेकेंड रैंक पे आपका है दोस्तों न्यूजीलैंड। बात समझना ध्यान से, फर्स्ट पे सिंगापुर है, सेकेंड पे न्यूजीलैंड है, थर्ड पे ऑस्ट्रेलिया है, फोर्थ पे स्विट्जरलैंड है और आपका इंडिया जो है वो 121 पे है। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और इंडिया किस पे है? इंडिया आपका 121 पे है। लास्ट रैंक पे कौन सा कंट्री है? फटाफट बताएंगे मेरे को। Which country is at the last spot? हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, चाइना जो है वो 107 पे है। मेरा क्वेश्चन है आपसे, लास्ट रैंक पर कौन सा कंट्री है? 121 तो आपने बता दिया। गुड मॉर्निंग लतेश, आप लेट हो, you are late by 16 minutes, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही, क्या बात है। नॉर्थ कोरिया आपका लास्ट पे है।
Which bank has launched Smart Unnati programme? आसान सवाल है, इसका आंसर है आपका HDFC bank. What shall be the new venue for the World Test Championship? World Test Championship का नया वेन्यू आपका दोस्तों कौन सा है? तो पहले वेन्यू आपका लॉर्ड्स था और अब आपका वेन्यू जो है दैट इज साउथैम्पटन, बिल्कुल सही। Wrestler Bajrang Punia hails from which of the following state? इनमें से किस राज्य से आपके बजरंग पुनिया जो हैं वो बिलोंग करते हैं? उनके राज्य का नाम है आपका हरियाणा। और अभी ये दोस्तों न्यूज़ में है because sixty, sixty five K G category में ये दुनिया के नंबर वन आपके रेसलर हैं, बिल्कुल सही। Out of the following option guys, आसान सवाल है, घर तक फाइबर स्कीम किस स्टेट में आती है? उसका आंसर है आपका Bihar. Out of the following option guys, इनमें से किस स्टेट में एंटी थेफ्ट पुलिस स्टेशन हर एक डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा? आंसर है आपका उत्तर प्रदेश। इनमें से वो कौन सा स्टेट है जहां पर खजुराहो डांस फेस्टिवल आपका ऑर्गेनाइज किया गया? तो खजुराहो डांस फेस्टिवल जो है वो आपका मध्य प्रदेश में दोस्तों जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया। सो गाइज, अगर आपका स्कोर 10 ऑन 10 है, इसका मतलब है कि आप सुपर डुपर स्टार हो। मेरे नज़रों में आप पुरुष नहीं, माफ़ करिएगा, आप महापुरुष हो। अगर आपका स्कोर 9 है तो महान आदमी हो, 8 है तो भी ठीक है, पर अगर 7 या उससे कम है, मैं रिपीट फिर से कर दूं, मेरे को आप एक हफ्ता दीजिए, इस सेशन को लगातार देखिए और आपको मैं Current Affairs का मास्टर बना दूंगा, ठीक है। तो मैं देख रहा हूं मैक्सिमम लोगों के 10 ऑन 10 है। क्या बात है guys, everyone please give me a love sign. In the mean time, अगर अभी भी आपने वीडियो को नहीं शेयर किया है, आप नए आए हो, तो प्लीज़ शेयर करो व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, और लोगों को भर भर के लाओ, बिकॉज ये सेशन आपका regularly Monday to Saturday 7 A M पे आता है। 7 A M, 7 A M, 7 A M, 7 A M। क्या बात है। चलिए आते हैं हमारे आज की पहले बर्निंग इशू पर, और आज का बर्निंग इशू है new umbrella entity for payment system. एक नई अम्ब्रेला एंटिटी, एक नई केयर टेकर, एक नई इनिशिएटिंग एजेंसी की डिमांड हुई है आपके पेमेंट सिस्टम में। एक मेरा सवाल आपसे बनेगा और सवाल बहुत ही सिंपल है, चाहे हम यूपीआई की बात करें, चाहे हम भीम की बात करें, चाहे हम किसी भी लेटेस्ट डिजिटल बैंकिंग की बात करें, इन सबका अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन कौन है, उसका नाम क्या है, बताएंगे मेरे को आप, क्या नाम है उसका? बिल्कुल सही, सबसे पहले आंसर दिया शैलेंद्र ने। आंसर है आपका एनपीसीआई। फुल फॉर्म क्या है? National Payment Corporation of India. फटाफट बताइएगा, एनपीसीआई। अब क्वेश्चन है कि जो डिजिटल बैंकिंग है, डिजिटल पेमेंट है, उनका जो एक्सपेंशन है वो बहुत बड़ी मात्रा में हो रहा है, तो प्राइवेट कंपनीज को आरबीआई ने अलाउ किया है कि वो खुद की एनपीसीआई ओपन करें।
इस बेसिस पर यह हेडलाइन हम डिस्कस करेंगे। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, new umbrella entities also known as NUE for payment systems को अलाउ किया है आरबीआई ने कि जो कंपनीज हैं, जो बैंक्स हैं, वो इनको ओपन कर सकते हैं। बेसिकली ये एक ऑल्टरनेट होगा एनपीसीआई का। फॉर एग्जांपल, मैं अगर आपको एग्जांपल दूं कि अगर दुनिया में सिर्फ मुकेश अंबानी बचे तो क्या कंपटीशन होगा, क्या इनोवेशन होगा, क्या लोगों का वेलफेयर होगा? आंसर होगा नहीं। अगर एक तरफ मुकेश अंबानी है तो एक तरफ आपका लेट्स से कल को मैं बन जाऊं बिलियनियर, ठीक है, I want to be a billionaire so bad, तो मैं क्या बन जाऊंगा उनका कंपटीशन। और जब कंपटीशन होगा तो क्या होगा, तो भाई इनोवेशन होगा, क्रिएटिविटी होगा। तो उसी बेसिस पर आपका प्राइवेट बैंक्स को या प्राइवेट कंपनीज को अलाउ किया गया है कि वो भी एनपीसीआई की तरह एक एंटिटी आपका बनाएं। जी बिल्कुल, मैं बिलियनियर बनूंगा, ऐसा मेरा, मेरा पागल दिमाग कहता है, पर कभी-कभी पागलपंती भी ज़रूरी है। अच्छा, अब यहाँ पर बात करें तो सवाल बनेगा कि ये जो आपकी एंटिटी बनेगी, जो कंपनी बनेगी, बेसिकली ये करती क्या है। This company will be a non profit entity. इसका मतलब समझे, इसका मतलब ये कि ये सिर्फ आपका हेल्प करेगी पेमेंट सिस्टम में, इसका प्रॉफिट कमाना इसका मकसद, इसका ऑब्जेक्टिव आपका नहीं होगा। इसका मेन मकसद होगा to expand the competitive landscape of the payment sector. Payment system में जो आपका कंपटीशन है उसको बढ़ाना, ये इसका एक अहम मकसद आपका होगा। अब सवाल बनेगा कि कैसे बनेगी, कैसे होगा आपका एनयूई। एक बहुत ही फेमस गाना है ना, कैसे हुआ कैसे हुआ गाना है ना, बहुत घटिया गा रहा हूं मैं, तो वैसे कैसे हुआ, तो कैसे कैसे होगा। एनयूई जो है उसका जो ओनर होगा, जो उसे कंट्रोल करेगा, उसके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है। A minimum three year experience in the payment system जरूरी है, नंबर वन। नंबर टू, जो कंपनी होल्ड करेगी मोर देन 25% उस पेमेंट सिस्टम का शेयर, वो कंपनी उस कंपनी की प्रमोटर होगी। मैं रिपीट फिर से कर दूं, कोई इंडिविजुअल या कोई कंपनी उस सिस्टम में, उस एनयूई में 25% से अधिक का शेयर अगर अगर उसके पास होगा तो वो कंपनी क्या होगी, प्रमोटर होगी। सिमिलरली उस कंपनी का जो पेड अप कैपिटल होगा वो आपका 500 करोड़ का होगा और उसका मिनिमम नेटवर्थ जो उसको हमेशा मेंटेन करना है वो उसको 300 करोड़ हमेशा मेंटेन करना होगा। एक और कंडीशन है कि कोई भी सिंगल प्रमोटर के पास 40% से ज़्यादा के शेयर्स आपके नहीं होंगे। तो मैं चाहूँगा ज़रा फटाफट आप लोग चार पॉइंट लिखें। पहला पॉइंट क्या है, अम्ब्रेला एंटिटी जो आपकी बनेगी उसमें तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कल को भोला गए और बोले कि मुझे भी एनयूई ओपन करना है, ऐसा नहीं होगा। आपको तीन साल का उस सिस्टम में एक्सपीरियंस चाहिए, पहला। दूसरा, अगर आपके पास उस कंपनी में 25% से अधिक शेयर हैं तो आप क्या हैं, तो आप प्रमोटर हैं। जैसे कि विजय माल्या आपके फोर्स इंडिया के प्रमोटर थे या आरसीबी के प्रमोटर थे, वैसे ही आप बनेंगे। पर हाँ, भगवान ना करे आप चोरी करके भाग जाएं।
थर्ड पॉइंट क्या है, जो कैपिटल होगा उसका paid up capital, share holding capital, वो आपका 500 करोड़ का होगा और मिनिमम नेट ओन फंड, जो मिनिमम फंड मेंटेन करने हैं वो आपका 300 करोड़ का होगा। और आखिरी में किसी भी इन्वेस्टर के पास, किसी भी प्रमोटर के पास 40% से ज़्यादा के शेयर्स आपके नहीं होंगे। समझ में आ गया आपको? एक बार जब कभी मैं ये सब सुनता हूँ ना तो मुझे एक बहुत ही फेमस वेब सीरीज़ है स्कैम 1992, उसका जो, अ, टाइटल म्यूजिक है ना, बैकग्राउंड म्यूजिक, वो आता है टैन, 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 ऐसा करके वो आता है। मेरा थोड़ा जुकाम हो गया तो गा नहीं पा रहा हूँ, वरना मैं अगर गाऊँ ना तो मोहम्मद रफ़ी साहब बोले उस्ताद वाह क्या गाया है। चलिए आगे बढ़ें अगले हेडलाइन पर, जो कि ये रहा। यूरोपियन यूनियन चाहता है कि वो क्वांटम कंप्यूटर को बिल्ड करे बाय 2025 और करीब 10,000 एज नोड्स वो आपका डेवलप करे बाय 2030। आइए जरा इसको डिस्कस कर लेते हैं। ये रहा आपके सामने। European Union has released a plan called as 2030 digital compass plan. इस प्लान के तहत the EU wants to produce the fifth global output of cutting edge semiconductors by the end of this decade. देखिए इस प्लान का नाम क्या है आपका, 2030 digital compass plan number 1। इस प्लान का पहला फीचर क्या है कि ये करीब, अ, करीब, अ, करीब 1/5 ग्लोबल आउटपुट, अ, प्रोड्यूस करना चाहता है ऑफ सेमीकंडक्टर्स आने वाले 10 सालों में, मतलब 2030 तक दुनिया का हर पांचवा जो आपका सेमीकंडक्टर हो उसे ईयू बनाए। इसके अलावा ईयू चाहता है अपना पहला क्वांटम कंप्यूटर बनाना इन द नेक्स्ट 5 इयर्स, मतलब 2025 में वो अपना क्वांटम कंप्यूटर बनाना चाहता है। इसके अलावा जो उसकी डिपेंडेंस है टेक्नोलॉजी पर from non European Union countries, उसको भी वो कट डाउन आपका करना चाहता है। तो मुद्दे की बात यहाँ पर दोस्तों ये है कि इस प्लान का नाम है आपका 2030 डिजिटल कंपास प्लान। इस प्लान में बनाएगा सेमीकंडक्टर्स, इस प्लान में वो बनाएगा क्वांटम कंप्यूटर्स, क्वांटम कंप्यूटर 2025 में, सेमीकंडक्टर्स 1/5 बनाएगा 2030 में, और वो डिपेंडेंस टेक्नोलॉजी की जो है वो आपका कम करना चाहता है। ये आपके सामने दोस्तों यूरोपियन यूनियन का मैप दिया हुआ है। इसमें आपका, अ, ग्रेट ब्रिटेन भी पार्ट था, but after the Brexit, after the Lisbon treaty agreement, आप लिस्बन ट्रीटी से जो उनका चेंज हुआ उसके बाद अब ईयू जो है, आ, जो ब्रिटेन जो है वो आपका ईयू का पार्ट नहीं है, ठीक है। पर ये सारे मेंबर्स जो हैं पार्ट हैं। 19 ऑफ दी 27 मेंबर्स वो मेंबर्स यूरो को मानते हैं, बाकी मेंबर्स जो हैं उनकी अपनी करेंसी है। पहले 28 मेंबर्स थे और अब आपके 27 मेंबर्स जो हैं वो आपके यहाँ पर रखे गए हैं। आगे बढ़ते हैं।
After France, Switzerland has become one of the second developed countries to have a complete ban on full face covering in public places. जाहिर सी बात है हम बुरके की बात कर रहे हैं या हम ऐसे किसी वस्त्र की बात कर रहे हैं जहां पर सिर्फ आंखें दिखें और बाकी पूरा चेहरा, पूरा शरीर आपका ढका हो। तो Switzerland has has passed a controversial law in the complete ban of full face mask in the country. This is a controversial law और वहाँ की एक रेफरेंडम हुआ, एक जनमत संग्रह हुआ जहां पर 51.21% लोगों ने वोट किया in favour of the complete ban, number one. Number two, ये जो बैन का एक प्रपोजल था इसको दिया था right wing Swiss People's Party ने, जो वहां पर आपका लेजिस्लेचर में है, और उस पार्टी के प्रपोजल पर रेफरेंडम हुआ जिसमें 51.21% जो आपके लोग हैं, रिस्पॉन्डर्स हैं उस रेफरेंडम में, उन्होंने इसके फेवर में आपका पोल किया। France has become had become the first country जहां पर आपका बुरकास पर बैन किया गया था, निकाब पे बैन किया गया था 2011 में। और इसके अलावा ये जो बैन है इसको अपवोट किया था आपका European Court of Human Rights 2014 में, और अब इस बैन को स्विट्जरलैंड के अंदर भी आपका दोस्तों लगा दिया गया है। तो मैं रिपीट फिर से करूंगा, इस at a referendum of 51.21% Switzerland people, the the country has decided that they will have a complete ban on burqas in their country और on on full face mask in their country. ठीक है, और ये सेकेंड कंट्री है डेवलप्ड कंट्रीज में आफ्टर फ्रांस जहां पर ये बैन आपका दोस्तों जो है वो लगाया गया है। अब आइए ज़रा एक बार मैप देख लेते हैं स्विट्ज़रलैंड का। स्विट्ज़रलैंड दोस्तों न्यूज़ में है बिकॉज यहाँ पर आपका ऑफिस है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सबसे फेमस। ये आपका न्यूज़ में है बिकॉज पहली बार आपका आफ्टर 9/11 ये जो फोरम का समिट है, ये समिट अब आपका सिंगापुर में होगा, अब आपका स्विट्ज़रलैंड में नहीं होगा बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन। अगर हम इसके नेबर्स की बात करें तो नेबर्स में सबसे क्रिटिकल नेबर, सब सबसे जो टफ नेबर है रिमेंबर करने के लिए, दैट इज़ लिशें। अगर हम अगर हम अगर हम लिशेंस अगर हम लिशेंसन की बात करें तो इसका कैपिटल है वदुस, इसका करेंसी है आपका फ्रैंक। उसके बगल में है आपका दोस्तों स्लोवेनिया। अगर हम स्लोवेनिया की बात करें, कैपिटल है लुब्लियाना, करेंसी है यूरो। पोलैंड की बात करें, पोलैंड का कैपिटल है आपका वॉर्सो और इसकी जो करेंसी है दैट इज़ आपका ज़्लोती। देन उसके बाद चेक रिपब्लिक की बात करेंगे, कैपिटल है प्राग, करेंसी है आपकी कोरोना। बाकी फ्रांस आप जानते हैं, इटली आप जानते हैं, जर्मनी भी आप जानते हैं, स्पेन भी आप जानते हैं। अब जरा इस मैप में मैं आपको याद करा दूं, फ्रांस की बात कर, अगर हम इस मैप की बात करें तो मेरा सवाल आपसे है, इनमें से किस कंट्री से कैरोलिना मारिन बिलोंग करती हैं जो इन्होंने हाल ही में स्विस ओपन जीता है? आंसर है आपका स्पेन। फटाफट आंसर करना। सेकेंड क्वेश्चन है, इनमें से किस स्टेट ने एंटी रेडिकलिज्म बिल पास किया है? आंसर क्या होगा आपका? फ्रांस।
इनमें से वो कौन सी कंट्री है जिसने एक सुपर ग्रीन मिनिस्ट्री आपका पास किया है? आंसर क्या होगा उसका? उसका आंसर होगा आपका इटली। इनमें से वो कौन सा कंट्री है जहां पर, ये सवाल दो नंबर का है, ओपेक के हेडक्वार्टर्स हैं, तो ओपेक के हेडक्वार्टर्स जो हैं वो आपके ऑस्ट्रिया में है। इनमें से वो आपका कौन सा कंट्री है जिसे दुनिया का मोस्ट रेजिलिएंट कंट्री बनाया गया है? आंसर है आपका ऑप्शन ये, दैट इज जर्मनी। बिल्कुल सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। New Zealand has opened the first big vaccination clinic. The New Zealand government in South Auckland, जो कि वहाँ पर एक बहुत ही सुंदर जगह है, वहाँ पर उन्होंने इनिशियली प्लान किया है to target household members of the border workers. जो आपके बॉर्डर्स पे वर्कर्स हैं उनमें चांसेस हैं कोरोना होने के और उनके वजह से पूरे देश में स्प्रेड करने के लिए, तो वहाँ पर बिग क्लिनिक ओपन किए गए हैं जहाँ पर थाउजेंड्स की संख्या में जो वैक्सीनेशन है वो आपका लगाया जा रहा है, ताकि उन बॉर्डर वर्कर्स को इम्यून करने के बाद जो एक स्प्रेड है कोरोना वायरस का, जिस, जिसको लेकर न्यूजीलैंड दुनिया का बेहतरीन एग्जाम्पल है कि how to curb the corona menace, उसको कम करने का, उसको एलिमिनेट करने के लिए ये आपका जो बिग क्लिनिक है उसको दोस्तों बनाया गया है। स्पेसिफिकली बॉर्डर एरियाज में, स्पेशली जो इनका साउथ ऑकलैंड का एरिया है, वहाँ पर ये काम आपका दोस्तों जो है वो किया गया है। अभी मैंने आपसे एक सवाल पूछा था, फिर से पूछूंगा या आपको याद रखने के लिए कि सेकेंड रैंक पे ये आपका कंट्री है किसमें, in the economic freedom index, जहां पर फर्स्ट रैंक पे आपका सिंगापुर है। न्यूजीलैंड इस वजह से भी न्यूज़ में है बिकॉज यहाँ पर first Indian origin New Zealand minister बनी है। क्या बनी है? पहली Indian origin New Zealand minister. उनका नाम लिख लीजिएगा, उनका नाम है प्रियंका राधाकृष्णन। क्या नाम है उनका? प्रियंका राधाकृष्णन। सिमिलरली न्यूजीलैंड ने भी आपका कई तरह के बैन लगाए हैं म्यांमार के ऊपर, उस वजह से भी न्यूजीलैंड आपका न्यूज़ में बना हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसी जो भारत की है उसने टारगेट रखा है to have 20% blending of ethanol in petrol by 2030। Guys, ethanol को यूज़ करने से पेट्रोल की एफिकेसी, पेट्रोल की एफिशिएंसी, पेट्रोल का जो नॉन जो पॉल्यूटिंग नेचर है उसमें हम कमी ला सकते हैं। तो इसीलिए सरकार ने हमारी, केंद्र सरकार ने हमारी 20% का आपका एक टारगेट रखा है to blend ethanol in petrol by 2030। तो आइए इस, इस डिस्कशन को कर लेते हैं। ये रहा आपके सामने। The government has been promoting the use of ethanol as a blend stock material with main automotive fuel like petrol in line with the national policy on biofuels 2018 under the ethanol blended petrol program.
जो एथेनॉल ब्लेंड पेट्रोल, जो एथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल प्रोग्राम है which is a part of the national policy on biofuel 2018, उसके तहत एथेनॉल को ब्लेंड करने की बात की गई है पेट्रोल के अंदर, ताकि जो एफिकेसी, एफिशिएंसी और जो पॉल्यूटिंग नेचर है उसे हम दोस्तों कम कर सकें। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये आपका नेशनल पॉलिसी है, जहां पर स्क्रीन पे आप देख सकते हैं 20% ब्लेंडिंग का टारगेट है एथेनॉल में। एक सेकेंड, 20% टारगेट का, एक सेकेंड क्या हो गया, हाँ, टारगेट का आपका टारगेट है इथेनॉल में नंबर वन। नंबर टू, 5% ब्लेंडिंग है बायोडीजल का डीजल में, कब तक? आपका 2030 में, पहला। दूसरा, एक नेशनल बायोमास रिपोजिटरी बनाने की बात की गई है ताकि डेटाबेस बना रहे। तीसरा, एडवांस्ड बायोफ्यूल्स के तहत आपका टू जी इथेनॉल बायो रिफाइनरीज बनेंगी 5000 करोड़ की 6 साल में, जो कि रिप्लेस करेंगी आपकी फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल्स को। तीसरा। चौथा, आपका जो बायोडीजल प्रोडक्शन है उसमें जो डीजल आपका बनेगा वो लिया जाएगा from oil seeds, use cooking oil, इससे लिया जाएगा। इसके अलावा आपका थर्ड जनरेशन बायोफ्यूल्स को भी प्रमोट किया जाएगा, ऑलराइट, उन पे स्टडी किया जाएगा। और आखिरी में एक नेशनल बायोफ्यूल कोऑर्डिनेशन कमेटी जो है इसको आपका बनाया जाएगा, which will work under the ministry of petroleum and natural gas. तो ये एक बार आप पढ़ लीजिएगा, ये मैं, मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा। पीडीएफ कहाँ मिलेगा आपको? पीडीएफ आपको मिलेगा, ग्रुप का नाम है exam centric, या अगर आप सर्च करेंगे तो GK editorial by Kush and Aanchal, वो ग्रुप से भी आपको मिल जाएगा। दोनों ही ग्रुप्स अवेलेबल हैं, उन पे इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। Ola is building a new mega two wheeler factory in Tamil Nadu. Ola cabs जो है वो तमिलनाडु में दुनिया की सबसे बड़ी टू व्हीलर मेगा फैक्ट्री बना रही है, जिसका साइज है करीब आपके 500 एकर्स का। और ये जो आपका फैक्ट्री है तमिलनाडु में, ये आपका कृष्णागिरी डिस्ट्रिक्ट में बनाया जा रहा है। नंबर वन, इस फैक्ट्री का नाम है दोस्तों ओला फ्यूचर फैक्ट्री, और ये 2022 में आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। तो रिपीट मैं फिर से कर दूं, ओला जो है वो एक फैक्ट्री बना रही है, the world's largest two wheeler factory, जो कि तमिलनाडु में वो आपकी इन द कृष्णागिरी डिस्ट्रिक्ट में वो फैक्ट्री आपकी बना रही है। ओला ने कुछ समय पहले अनाउंस किया था रुपीज 2400 करोड़ का एमओयू, और ये एमओयू उसने तमिलनाडु गवर्नमेंट के साथ किया था पिछले साल दिसंबर में, और इसके लिए उसने जनवरी में इस साल लैंड अक्वायर भी आपका किया था। तो सवाल बनेगा, which company is building the largest two wheeler metro two wheeler factory in the world? The answer is Ola. कहां पर? कृष्णागिरी तमिलनाडु में ये फैक्ट्री आपकी दोस्तों जो है वो बनाई जा रही है। आगे बढ़ते हैं। ये फैक्ट्री आपकी जो है इसके अंदर द Initial capacity will be 2 million units per year और ये कंपनी का ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब की तरह काम करेगा और यहाँ पर इलेक्ट्रिक पावर्ड स्कूटर्स या टू व्हीलर्स को यहाँ पर आपका बनाया जाएगा। कौन बनाएगा इसको? ओला कैब्स। फ्रॉम तमिलनाडु आइए आते हैं महाराष्ट्र पर। महाराष्ट्र ने कहा है और ये बजट में कहा है कि वो 1% स्टैम्प ड्यूटी का कंसेशन देगा वुमेन को ऑन होम बायर्स। मतलब अगर किसी महिला के नाम पे आप घर खरीदेंगे महाराष्ट्र में तो वहां पर 1% का, अभी 5% का स्टैम्प ड्यूटी है तो वहां पर 4% का स्टैम्प ड्यूटी आपको वुमेन होम बायर्स को प्रोवाइड किया जाएगा। This is one of the various features जो कि महाराष्ट्र के बजट डॉक्यूमेंट में है, महाराष्ट्र के फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट में है। तो आइए उन फीचर्स को डिस्कस कर लेते हैं। पर उस फीचर्स का जो हाईलाइट है वो ये आपके सामने दिया हुआ है कि 1% का stamp duty concession women home home buyers को महाराष्ट्र में आपका दिया जाएगा। आइए जरा इसको डिस्कस कर लेते हैं। ये रहा आपके सामने। सबसे पहले बात करते हैं इंफ्रा प्लान्स की। इंफ्रा प्लान्स में आप देख सकते हैं एक मरीन हाईवे बनेगा जो कि रीवा रायगढ़ को रेड्डी सिंधुगढ़ डिस्ट्रिक्ट को आपका ऐड करेगा और ये एक ऑल्टरनेटिव होगा मुंबई गोवा हाईवे के लिए, उसका अमाउंट दिया हुआ है। Nashik Pune semi high speed railway corridor बनेगा जिसमें आपकी स्पीड होगी 200 kilometres per hour. Electric vehicle charging station बनेगा आपके मेजर हाईवेज पर। बाल ठाकरे मेमोरियल आपका बनेगा, एक सेकेंड, बाल ठाकरे मेमोरियल आपका दोस्तों बनेगा और ये मेमोरियल आपका बनेगा एट दी शिवाजी पार्क, ठीक। फिर एक पोस्ट कोविड सेंटर बनेगा हर डिस्ट्रिक्ट में। अगर मैं वेलफेयर की बात करें, जैसे मैंने पहले आपसे कहा, वेलफेयर में 1% का कंसेशन है और ये कंसेशन की वजह से अब 4% आपका स्टैम्प ड्यूटी लगेगा to women, women home buyers को। इसके अलावा फ्री ट्रांसपोर्ट दिया जाएगा स्कूल गर्ल्स को इन रूरल एरियाज और जो Maharashtra state road transport corporation है उसको 1500 बसेस आपकी प्रोवाइड की जाएंगी। इसके अलावा फास्ट ट्रैक कोर्ट्स होंगे, जीरो इंटरेस्ट पर 3 लाख रुपए तक का लोन मिलेगा, रीपेमेंट होगा लोन्स का, अप्रेंटिस इंसेंटिव होगा जिसमें गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी पाँच हज़ार रुपये या 75% ऑफ स्टाइपेंड। मनी मैटर्स की बात करें तो वैट को इंक्रीज किया जाएगा लिकर पर 5% से, आ, कोई भी रिलीफ नहीं है फ्यूल प्राइसेस पे, वो सेम रहेंगी। आ, इसके अलावा गवर्नमेंट जो है वो करीब इतना पैसा बोरो करेगा। ये दोनों चीज़ें स्किप कर सकते हो, बाकी चीज़ें एक बार आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैंने ज़्यादा बता दिया आपको, पर ये पांच चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं और एग्जामिनेशन में रेलेवेंट भी हैं, ठीक है। इन सबको यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। महाराष्ट्र की बात की बात करें तो चलो पहले दिल्ली से पहले कुछ सवाल आपसे पूछ लेता हूं मैं, ठीक है। एक बार सवाल पूछ लूं आपसे, चलो पूछ लेता हूं। सवाल मेरा पहला है और एक बार जरा कमेंट कर देना यार जल्दी से, बहुत बहुत लोग आप लोग स्लो गए हो, कमेंट कर देना फटाफट।
और अगर वीडियो को नहीं शेयर किया है, भाई मैं बोलता रहूंगा because हमारा टारगेट है कम से कम आज 300 लाइव व्यूअर्स का, तो फटाफट जरा शेयर करो। हाँ, तो मेरा पहला क्वेश्चन आपसे है, इंडिया का पेपरलेस बजट किस स्टेट में आया है? आंसर दीजिएगा। आंसर है यूपी। आउटकम बेस्ड बजट कौन से स्टेट में आया है? आंसर है आपका झारखंड। आ, कौन सा स्टेट है, आ, कौन सा स्टेट है आ, जहां पर अब तक का सबसे बड़ा स्टेट का बजट आया है? आंसर फिर से आपका दोस्तों क्या है? आपका यूपी है। कौन सा स्टेट है जहां पर स्टैम्प ड्यूटी पे एक परसेंट का कंसेशन दिया है महिलाओं को on women home loans? Answer है आपका महाराष्ट्र। तो आइए जब वापस आते हैं हमारे दिल्ली पे। गाइस दिल्ली आपका न्यूज़ में क्यों है? दिल्ली इसलिए न्यूज़ में है because Delhi में जो बजट है उसका नाम दिया गया है आपका देशभक्ति बजट। मतलब ये बहुत ही अच्छा मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है जो कि मुझे लगता है सेंट्रल गवर्नमेंट के मार्केटिंग स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी से ली गई है, जहां पर बजट का ही नाम क्या रखा गया है आपका देशभक्ति बजट। इस बजट के अंदर फ्री कोविड वैक्सीन आपकी हर किसी को प्रोवाइड की जाएगी दिल्ली के अंदर, नंबर वन। नंबर टू की बात करें, पहला सैनिक स्कूल आपका बनाया जाएगा दिल्ली में alongside armed forces preparatory academy. इसके अलावा विशेष मोहल्ला क्लिनिक आपके बनाए जाएंगे और ये क्लिनिक आपके जो हैं ये सिटी के अंदर बनाए जाएंगे to help the middle class women get better treatment. इसके अलावा गवर्नमेंट जो है वो हर एक वो प्रोवाइड करेगी इंस्ट्रक्टर्स इन ईच कॉलोनी जो ध्यान और योग को सिखाएंगे। 25% ऑफ द न्यू व्हीकल्स जो कि आप रजिस्टर होंगी दिल्ली में वो आपकी होंगी 25% इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बाय 2024। इनका मेन एम है जो दिल्ली का पर कैपिटा इनकम है, जिसका फॉर्मूला होता है total in total per total national income state income divided by total population. तो जो पर कैपिटा इनकम है उसको बराबर करना सिंगापुर की पर कैपिटा इनकम से बाय 2047। तो ये तीन चीज़ें हैं, इसको एक बार देख लीजिएगा। इसके अलावा वन फोर्थ ऑफ द बजट जो कि है आपका 16,377 करोड़, ये एजुकेशन के लिए है। वॉलंटरी मेंटरशिप्स प्रोग्राम है जिसका नाम है यूथ फॉर एजुकेशन, इसको स्टार्ट किया गया है जो स्टूडेंट्स को हेल्प करेगा, जहां पर स्टूडेंट्स दूसरे स्टूडेंट्स को आपका हेल्प करेंगे। इसके अलावा दिल्ली लॉ यूनिवर्सिटी आपकी बनाई जाएगी, इसके लिए इतना पैसा दिया गया है। दिल्ली आपका बिड करेगा 2048 ओलंपिक्स के लिए। आंगनवाड़ी जो हब्स हैं उनको अवेलेबल किया जाएगा वुमेन को आफ्टरनून में अंडर दी सहेली समन्वय केंद्र। तो ये सारे काम आपके दिल्ली में किए जाएंगे। बहुत ही अच्छा बजट है गाइस, और ये बजट पे हम डिस्कशन और करेंगे आगे चलकर। पर ये बजट का नाम है आपका देशभक्ति budget in the state of Delhi. चलिए आगे बढ़ते हैं।
महाराष्ट्र दिल्ली के बाद आते हैं हमारे एक और बहुत ही अच्छे स्टेट पर जिसका नाम है आपका उड़ीसा। उड़ीसा ने कल डिस्कस मैंने किया था आपको कि उसने एक डिपार्टमेंट बनाया है वुमेन एम्पावरमेंट के लिए, डिपार्टमेंट का नाम है मिशन शक्ति। अब आज अगर आप बात करें तो उड़ीसा जो है उसने डिस्ट्रिक्ट इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम आपका लॉन्च किया है और ये जो इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम है ये आपका एमएसएमई सेक्टर्स के लिए, उनको क्रेडिट प्रोवाइड करने के लिए दोस्तों आपका लॉन्च किया गया है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, to provide setting up of large as well as MSME projects in respective districts. Orissa ने आपका एक डिस्ट्रिक्ट इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी जो है उसको सेटअप किया है, जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एमएसएमईज को आपका सपोर्ट करेगा। उस वजह से ये आपका न्यूज़ में है। अगला स्टेट आपका है उत्तराखंड। उत्तराखंड में पॉलिटिकल टर्मोइल, पॉलिटिकल जो वहाँ पर एक असमंजस है वो बढ़ चुका है। वहाँ के कई एमएलएज ने शिकायत की थी, they were they went against the sitting prime minister, तो सिटिंग चीफ मिनिस्टर, तो उस बेसिस पर जो वहाँ के सीएम हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, उन्होंने दोस्तों स्टेप डाउन किया है as the CM of Uttarakhand. Screen पे भी आप देख सकते हैं, some MLAs and factions in the party have conveyed their dissatisfaction with the functioning of the Rawat's governance, and इस वजह से उनको उन्होंने अपने आप को फिलहाल अलग कर दिया है एंड अब नए सीएम आपके उत्तराखंड के बनाए जाएंगे। ठीक है, तो वो यहाँ पर है, उन्होंने रिज़ाइन दोस्तों यहाँ पर आपके सामने किया है। बेबी रानी मौर्य जो वहाँ की आपकी गवर्नर हैं, उनको उन्होंने दोस्तों जो है वो अपना रेजिग्नेशन दिया है। अब सवाल बनता है कि जो एक अपॉइंटमेंट होता है एक सीएम का, वो होता कैसे है? तो उसके लिए हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें दोस्तों दिया गया है आर्टिकल 164। आर्टिकल 164 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि chief minister shall be appointed by the governor. तो अगर जो अपॉइंट करेगा वही उसका रेजिग्नेशन आपका एक्सेप्ट करेगा। नंबर वन, जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है आपके स्टेट गवर्नमेंट में वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरह है। फॉर एग्जाम्पल जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं स्टेट के, they are as similar as the union council ministers. Governor जो है वो आपका नॉमिनल अथॉरिटी है, जबकि जो आपका सीएम है वो आपका एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है, एग्जीक्यूटिव रियल अथॉरिटी है। अदर वर्ड्स में कहें कि जो पीएम काम करता है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट में, वही काम आपका करता है चीफ मिनिस्टर स्टेट गवर्नमेंट में। गवर्नर जो कि आपका एक, एक, एक नॉमिनल हेड है आपका स्टेट गवर्नमेंट में, प्रेसिडेंट आपका नॉमिनल हेड है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट में। वैसे ही रिजाइन की बात जब करेंगे तो रिजाइन को एक्सेप्ट कौन करेगा? उस स्टेट का गवर्नर। तो यहाँ पर बेबी रानी मौर्य जी ने वो गवर्नरशिप जो है, वो जो एक रेजिग्नेशन है उसको एक्सेप्ट किया है। आगे बढ़ते हैं। इंडिया उज्बेकिस्तान जो है उन्होंने एक्साइज है आपकी दस्तलिक, और ये सेकेंड टाइम इंडिया एक्सरसाइज कर रही है उज्बेकिस्तान के साथ। इस एक्सरसाइज में इंडिया ने पार्टिसिपेट करने की दोस्तों जो है वो बात कही है और ये एक्सरसाइज आपकी उत्तराखंड में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। So India Uzbekistan exercise called as Dustlik, it will be organised in Uttarakhand. Uttarakhand का जो चौबटिया रीजन है जो कि आपका रानीखेत के पास पड़ता है, वहां पर ये एक्सरसाइज आपकी होगी इंडिया उज्बेकिस्तान के बीच। इस एक्सरसाइज का मेन एम है to carry out a joint counter terror operation in a mountainous rural and urban scenario. पहाड़ी ग्रामीण और शहरी परिदृश्य में एक संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभियान को चलाना, उसकी ट्रेनिंग यहाँ पर आपके दोस्तों दी जाएगी। ये सेकेंड टाइम है जब आपका ये ऑलरेडी हो चुका है। पहली जो आपकी दस्तलिक है, दस्तलिक 2019 हुई थी और ये आपकी हुई थी at the Chirchik training area near Tashkent in Uzbekistan. तो ये सेकेंड टाइम है जब आपकी एक्सरसाइज हो रही है और फर्स्ट टाइम आपकी ये दोस्तों इंडिया में ऑर्गेनाइज आपकी की जा रही है। आइए ज़रा इसका मैप देख लेते हैं। ये रहा आपका सामने मैप, ये है आपके सामने फॉर एग्जाम्पल दिस इज़ आपका उज्बेकिस्तान, इसने इंडिया के साथ अग्रीमेंट किया है, ठीक है। uh, इसके नेबर्स में आपका है सबसे पहले तजिकिस्तान, इसका कैपिटल है आपका दुशानबे, करेंसी है सोमोनी। नेक्स्ट नेबर है आपका कजाकिस्तान, ये रहा आपके सामने, कैपिटल है नूर सुल्तान, करेंसी है टेंगे। नेक्स्ट नेबर है आपका किर्गिस्तान, कैपिटल है बिश्केक, करेंसी है सोम। फिर है आपका तुर्कमेनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान का कैपिटल है अशगाबात, करेंसी है मनात। और फिर है आपका उज्बेकिस्तान जो कि कंट्री ही है, ताशकंद कैपिटल है और सोम जो है दैट इज द करेंसी, ठीक है, याद रहेगा आपको। आ, ये दोनों नेशंस आपके ईरान रशिया, ये दोनों न्यूज़ में है बिकॉज इन्होंने अभी हाल ही में आ, इस कैस्पियन सी में आपका कराया ईरान रशिया का मैरिटाइम बेल्ट, उस वजह से ये दोनों नेशंस आपके दोस्तों न्यूज़ में है, ठीक है, उस वजह से न्यूज़ में है। सिमिलरली चाइना जो है वो इस रीजन में आपका जो है वो करा रहा है आपका डाउनस्ट्रीम प्रोजेक्ट, और ये डाउनस्ट्रीम प्रोजेक्ट जो है वो किस पे बन रहा है आपका ब्रह्मपुत्रा पे, उस वजह से ये आपका न्यूज़ में है। सिमिलरली अगर हम यहाँ पर बात करें अफगानिस्तान का, तो अफगानिस्तान न्यूज़ में क्यों है? बिकॉज इंडिया के साथ मिलकर यहाँ पर क्या बन रहा है आपका शहतूत डैम, यहाँ पर वो बना रहा है इंडिया के साथ दोस्तों मिलके, तो वो नाम भी आप यहाँ पर याद रखिएगा। समझ में आ रहा है गाइस, कतरा कतरा क्लियर हो रहा है। मैं आपको 10 सेकेंड दूंगा, वीडियो को दबा के शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, फटाफट everyone keep on sharing the video. चलिए आगे बढ़ते हैं। इसरो ने डेवलप किया है एक joint earth observation satellite mission radar with NASA. Well, इस मिशन का जो रडार है इसका दोस्तों जो नाम है दैट इज NISAR, ये इस, इस रडार का नाम है और इसको इसरो के नासा के साथ मिलकर इसरो ने जो है वो आपका डेवलप किया है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं इसरो ने नासा के साथ मिलकर कंप्लीट किया है the synthetic aperture radar also called as SAR.
NASA ISRO SAR also known as NISAR एक जॉइंट कोलैबोरेशन है एक dual frequency L and S band SAR बनाने का, ताकि अर्थ का ऑब्जर्वेशन हम कर सकें। तो मैं रिपीट फिर से कर दूंगा, इस नासा इसरो ने मिलकर एक अपर्चर रडार बनाया है, उस रडार का नाम है आपका NISAR, NASA ISRO synthetic aperture radar, ये इस निसार का फुल फॉर्म है, उसको नासा और इसरो ने मिलकर आपका बनाया है। इस पर्टिकुलर रडार से it will be capable of capturing extremely high resolution images for a joint earth observation satellite mission. ये मिशन आपका टारगेट किया गया है 2022 में लॉन्च करने का फ्रॉम श्रीहरिकोटा इन आंध्रा। तो इस मिशन के लिए ये निसार अपर्चर रडार को आपका सेटअप किया गया है, जिससे इस अर्थ ऑब्जर्वेशन मिशन के लिए आपको हाई रेजोल्यूशन की इमेजेस आपका निसार रडार जो है वो प्रोवाइड कर सके। उस वजह से ये आपका दोस्तों रेलेवेंट है, ठीक है। ये इसरो के साथ ये टाई अप आपका किया है। इसरो दोस्तों अभी आपका न्यूज़ में था बिकॉज इसरो ने अभी कुछ टाइम पहले 19 सैटेलाइट्स को आपका अंतरिक्ष में भेजा है एंड अमंग द 19 सैटेलाइट्स एक सैटेलाइट का नाम है आपका अमेजोनिया 1A। ये सैटेलाइट आपका न्यूज़ में इसलिए है बिकॉज ये ब्राजीलियन सैटेलाइट है और इसको भी स्पेस में आपका इसरो ने अभी हाल ही में आपका दोस्तों भेजा है। आगे बढ़ते हैं। डीआरडीओ ने अभी डेवलप किया था सॉलिड रामजेट इंजन, अब उसे डेवलप किया है दोस्तों एआईपी टेक्नोलॉजी। अब the question is what is AIP? AIP का फुल फॉर्म है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन। तो इसका जो फाइनल एयर इंडिपेंडेंट टेस्ट है उसको डीआरडीओ ने आपका हाल ही में किया। ये टेस्ट आपका किया गया a day before the commissioning of INS Karanj attack submarine into the Indian Navy. मतलब आज 10th March को आज आईएनएस करंज आपका जो है वो कमीशन होगा इंडियन नेवी में। तो कल मतलब नाइन्थ ऑफ मार्च को इसी पर एक टेक्नोलॉजी है आपकी एपीआई, एआईपी, उसका टेस्टिंग आपका किया गया ताकि उसका यूसेज आपका इस सबमरीन में आपका किया जा सके। बेसिकली ये जो आपका एक टेस्ट है प्रोपल्शन का, it is a major step in making the Indian submarines more lethal. जो भारतीय सबमरीन है उन्हें और अधिक घातक बनाना, वो इसका मेन कंसेप्ट है। जैसा मैंने पहले कहा आईएनएस करंज जो है, जो इंडिया का एक अटैक सबमरीन है, वो आज टेंथ ऑफ मार्च को आपका दोस्तों कमीशन किया जाएगा। तो उसके लिए जो डीआरडीओ है उसने एआईपी, जिसका फुल फॉर्म है आपका एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन, उसको टेस्ट अभी हाल ही में आपका दोस्तों किया है। Ministry of electronics and IT, उसने आपका एक डिजिटल पेमेंट स्कोर कार्ड जारी किया है और इस स्कोर कार्ड में उसने बताया है कि it is SBI which has the maximum number of, uh, UPI transactions as a bank for the for the next for the last 3 months. मतलब लगातार तीसरे महीने एसबीआई जो है उसने टॉप रेमिटर बैंक का खिताब जीता है for the highest number of UPI transactions volume, जो करीब 640 मिलियन रुपीस का है। मैं रिपीट फिर से कर दूंगा guys, SBI for the third month in a row is the top remitter bank for UPI transactions. मतलब मैक्सिमम आपका जो ट्रांजैक्शन है, जो आपका ट्रांसफर है फंड्स का थ्रू यूपीआई किसी बैंक द्वारा, वो एसबीआई के थ्रू आपका दोस्तों यहाँ पर हुआ है। और ये रिपोर्ट आपकी ministry of electronics and IT ने आपकी दोस्तों पेश की है। अगर हम इसके अलावा बात करें तो एक वेबसाइट है आपकी सिमिलर वेब, उसने कहा है कि एसबीआई का जो योनो ऐप है वो आपका टॉप आपका यूपीआई ऐप है फॉर अ बैंक, जहां पर मैक्सिमम ट्रांजैक्शंस एक बैंक के अंदर यूपीआई के जरिए योनो ऐप पर आपके दोस्तों की गई हैं। तो उस वजह से भी एसबीआई जो है वो आपका न्यूज़ में बना हुआ है, याद रहेगा। हाँ, योनो पे सवाल बनता है आपका, योनो का फुल फॉर्म क्या है? योनो का फुल फॉर्म है यू नीड ओनली वन, वो उस ऐप का नाम है। आगे बढ़ते हैं। येस बैंक ने लॉन्च किया है Yes Essence service for women. ये सर्विस बेसिकली जो लोन्स होंगे या जो हेल्थ जो आपके डिफरेंट और ऑफर्स होंगे उन पर प्रेफरेंशियल इंटरेस्ट रेट लगाएगा। मतलब in comparison to men, in comparison to the other class, महिलाओं के लिए स्पेशल रेट पर लोन्स मिलेंगे, उन्हें हेल्थ केयर बेनिफिट दिया जाएगा और कई और सर्विसेज आपकी दी जाएगी। बेसिकली हर तरह के कस्टमर जो महिला हैं उनको, उनको उनको बेनिफिट देने के लिए आपका जो येस बैंक का येस एसेंस है उसको आपका लॉन्च किया गया है, ताकि महिलाओं को जो बेनिफिट है आपके डिफरेंट सर्विसेज का, बैंकिंग का, वो उनको दोस्तों यहाँ पर हम दे सकें। जनवरी की बात करेंगे तो जनवरी में ऋषभ पंत और शायद शबनिम इस्माइल, अगर मैं नाम सही बोल रहा हूं, these two were the people who were awarded the January player of the month in men's and women's category ICC द्वारा। अब आईसीसी ने फरवरी मंथ की बात की है और फरवरी मंथ में आपके टैमी, आपके, आपके Tammy Beaumont from England and Ravichandran Ashwin from India, इनको दोस्तों चुना गया है as the ICC player of the month. ठीक है, टैमी, टैमी ब्यूमोंट जो है इन्होंने तीन हाफ सेंचुरीज बनाई हैं and out of these three, two half centuries have led to the victory of the England women's team. Similarly, Ashwin का जो ऑलराउंड परफॉर्मेंस था of, of taking 34 wickets I guess, और uh, एक 100 बनाने का इंग्लैंड सीरीज में, उस वजह से उनको मेंस का player of this of the month आपका घोषित किया गया है। पिछले महीने the first player that was awarded this particular thing in men's guys was Rishabh Pant. इस साल वो आपका रविचंद्रन अश्विन को है। सिमिलरली गाइज अगर हम बात करें बॉक्सिंग की, Manish Kaushik has won the gold medal in the 63 kilogram category of the Boxam international tournament. Boxam international tournament है, उस टूर्नामेंट में, uh, में 63 किलोग्राम कैटेगरी में आपके मनीष कौशिक को मिला है आपका गोल्ड मेडल। इनका नाम क्या है? इनका नाम है आपका मनीष कौशिक। आगे बढ़ते हैं।
इंडिया की जो मेंस हॉकी टीम है उसने ब्रिटेन को हराकर 3-2 से जीता है आपका final match of the Europe tour. Screen पे भी आप देख सकते हैं, ये रहा आपके सामने, आ, ये रहा आपके सामने। Indian men's hockey team has beaten Great Britain. इन्होंने ग्रेट ब्रिटेन को दोस्तों आपका हराया है in the finals of in the final match at Antwerp Belgium the European tour 3-2। और इस मैच में श्री स्ट्राइकर मनदीप सिंह ने आपका जो थर्ड गोल है last minute of the game में वो आपका दोस्तों स्कोर किया। और आते हैं हमारे आज के लास्ट सेगमेंट में। फ्रेंच बिलियनियर हैं जिनका नाम था ओलिवियर डेसो, उनका देहांत हुआ हेलीकॉप्टर क्रैश में। राजस्थान के गवर्नर थे अंशुमान सिंह, उनका देहांत हुआ है। त्रिपुरा गवर्नमेंट ने आपका जागृत त्रिपुरा लॉन्च किया है फॉर बूस्टिंग गवर्नेंस। और पीएम ने 11 वॉल्यूम्स ऑफ श्रीमद् भगवद गीता मानस इसको दोस्तों हाल ही में आपका दोस्तों लॉन्च किया है। तो ये हमारी आज की चार लास्ट मिनट हेडलाइंस थी। बाकी अब आपके होमवर्क पे आते हैं। ये रहा आपके सामने homework. National Science Day is being observed on which of the following to commemorate the discovery of which scientist, पहला। Second, PC Modi is the chairman of which organisation. इनके आंसर्स आपको दोस्तों करने हैं इस आईडी पर pandey dot twenty two K at Gmail dot com पर। इसको आप पे इसके आंसर्स आपको यहाँ पर मेल करने हैं अपनी फ़ोटो के साथ, ठीक है। और आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरी, इस वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिलेगा। तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करना मत भूलें वीडियो को। एंड मैं आपसे मिलूंगा मैं आज 12 बजे, बिकॉज आज 12 बजे मैं लेकर आ रहा हूं स्टैटिक जीके सीरीज, ठीक है गाइस। कितने बजे एक बार कमेंट कर दीजिए, कितने बजे? 12 नून पर, 12 नून पर आज मैं लेकर आ रहा हूं। और आज हम डिस्कस करेंगे गवर्नमेंट स्कीम्स को। किसको डिस्कस करेंगे? आपके गवर्नमेंट स्कीम्स को डिस्कस करेंगे। तो आज मैं सेशन को लेकर आ रहा हूं 12 बजे, तो सब लोग को आना है 12 नून पर। क्या होगा आज? गवर्नमेंट स्कीम्स को हम डिस्कस करेंगे। तो thank you so much guys for coming. I will meet you again now tomorrow, today at 12 noon. Bye bye guys and thank you so much for coming. Take care everyone.